आईनो स्केर में डीक्ट को कंद किया गया, तो यह रेडियेशन पसे आ रहा था, इसके बारे में हम लोग जामते हैं, कि सबसे पहले तो हम लोग देखते हैं कि सूपर नोअ होता क्या है, क्योंकि ये radiation जो है एक supernova का radiation था जो की earth के surface पे मतलब की earth के environment में enter कर रहा था जो की ionosphere पे detect किया गया detect किया गया तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि supernova होता क्या है देखें जब भी भी कोई एक बड़ा star होता है एक big star जो कभी भी explode करता है मतलब कि जब वो खतम होता है तो उससे में एक massive explosion होता है और उसके साथ साथ काफी मातर में radiation निकलता है तो ऐसे stars को जो की almost dead star होते है उसको हम लोग बोलते है supernova तो इससे क्या होता है कि electromagnetic radiation निकलते है जिसका electromagnetic radiation का ही एक पार्ट है gamma radiation जो की काफी मातर में निकलता है तो अभी और्थ के atmosphere में देखें आइनो sphere पर gamma radiation को detect किया गया जो की एक supernova का था तो हम लोग देखते हैं कि अर्थ के different layer क्या क्या होते हैं तो देखें और से atmosphere में आज से 18 km के बीच में होता है ट्रोपोइस्टेयर जो की एक बद बीपीयसी 68 में पुछा गया था कि प्रोपोइस्टेयर कहां से कहां तक होता है तो देखें आज से 18 km के बीच में होता है ट्रोपोस्पेयर उतके बाद में होता है इस्ट्रेटोस्पेयर जो की होता है 18 से लगवक 50 km के आत्पास में और इसमें ही इसी स्ट्रेटोस्पेयर में जैसे की अपना एरोप्लेन वगएरा जो चलते हैं उरान भरते हैं वो स्ट्रेटोस्पेयर में भरते हैं इसके बाद आत अपना ozone layer जो की बिलकुल straighto sphere के पास ही होता है या यो कहें कि straighto sphere का ही एक part होता है जो की लगबग 50 km के आसपास होता है। उतके बाद आता है अपना mezo sphere जो की highly dense होता है और इसमें temperature काफी ही कम होता है। फिर इसके बाद में आता है आइनो एस्टेर जो की लगभग 90 किलोमीटर से लेकर 350 किलोमीटर के बीच में होता है और ये आइनो एस्टेर क्या करता है कि जो भी कॉम्निकेशन होते हैं जो भी कॉम्निकेशन सिग्नल जो अर्थ से जाते हैं उनको रिफलेक्स बैक करता है ये म गामा रेडियेशन को जो की था एक सुपर दुवा का रेडियेशन तो हम देख सकते हैं यहां की कैसे आईनो एस्पेर हमारे लिए काफी इंपोर्टेंट है जो हमें बचाता है किसे आउटर स्पेस के रेडियेशन से हमें पोटेश करते हैं इसके साथार जो भी ultra violet rays आते है उसके कुछ पार्ट को भी ये reflect back कर देता है कौन? आयनो एस्टेर यूवी रेज को भी ये reflect करता है उसके बाद क्या होता है? कुछ यूवी रेज आता है जो ozone layer के द्वारा ये देखें तो आगे देखते हैं कि आइनो यह यहां बोला गया है कि आइनो एस्टेर इस सिच्वेटेज एबाउट फिप्टी तू नाइन फिप्टी किलोमेटर एबोग अर्फ सबसे स्ट्रेशिंग अभेडी एज अफ दे स्पेस इसके अलावा गामा रेज गामा रेज कॉल्स और यहां हम लोग जैसे की देखें कि हाउ आइनो सिच्वेटर इस हेल्पफुल तो यह अभी जो यह जो अभी गामा रेज कर एडियसन डिटेक्ट किया गया उसे क्या हो सकता था कि एलेक्रिक सिगनल जो भी है कॉमिकेशन सिगनल है और सर्फेस पर वो डिस्टर्ब हो सकत होते थे लेकिन यह पोटेक्ट कर लिया क्या किसके दौरा आइनो सिच्वेटर के दौरा अच्छा आइनो सिच्वेटर में क्या होता है कि चार्ज पार्टिकल्स होते हैं चार्ज पार्टिकल्स तो पूछा जा सकता है कि चार्ज पार्टिकल्स और सिच्वेटर के कौन से में होते हैं तो यह होते हैं आएनो स्पियर वाले